इसके लिए मैं सबसे पहले यहां पे जो होता है word खोल लेता हूँ MS word जो आफिस की package होती है और MS word को खोल लेना है आपको यहां पे और एक option जो आप देखते हैं यहां पे mailings की जो आपको मिल जागा उपर menu में अगर आप आते हो यहां पे mailings पे तो आपको यहां पे देखो envelops है, label है, start mail merge है तो यह mail merge क्या होता है मैं आज आपको बताने वाला हूँ यहां पे तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को start करते हैं तो mail merge के बारे में जामने के लिए आपको करना क्या होगा पहले तो आपको थोड़ी बहुत एक्सल की knowledge होनी चाहिए ताकि आप mail merge को समझ पाओ तो इसके लिए हमें एक्सल की जुरूत पड़ेगी तो चलिए यहां पर हम एक्सल को खोल लेते हैं यहां पर और एक्सल में हम कुछ इंट्री कर लेंगे पांच लोगों के नाम से ताकि समझाना आपको आसान होगा मुझे mail merge होता क्या है तो यहां पर चलिए मैं मैं एक serial number देता हूं यहां पर मैं name देता हूं सिसमें कि कुछ नाम होगा लोगों का और यहां पर यहां पर इंटरी हो चुका है अब देखो यहां पर पाँच लोगों का नाम यहां पर है जिनका roll number, class और mobile number हमें यहां पर पता है ठीक है तो चले इसमें कर लेते हैं यहां पर जाके save save as के दूमें से अपने desktop पे यहां पर save कर देता हूं ताकि इसे खुजना असान हो मेरे लिए list 2 के नाम से मैं इसे save कर दिया ठीक है चले इसे close करते हैं यहाँ पर वर्ड में आ जाते हैं अब mail merge यहाँ पर करना है में use तो इसके लिए मैंने एक बना लिया data जिसको मैं यहाँ पर वर्ड में connect करूँगा यूज करने के लिए तो चले यहाँ पर simple सा एक हम लोग बना लेते हैं एक school का जो ID card होता है वो format ताकि एक ID card बनाना अगर मैं आपको बताऊंगा mail merge के तो आप इसके concepts को समझ पाओगे आसानी से तो चले यहाँ पर जाएंगे shapes में और shapes में यहाँ पर जाके card का जो यह shape है मैं यहाँ से उठा लेता हूँ और यहाँ पर draw कर देता हूँ ऐसे आप देख पाड़े हैं यह card यहाँ पर draw कर दीजे ऐसे और इस पर यहाँ पर no fill कर दीजे इसमें जो feel है ना इक color blue वाला इसे no fill कर देंगे तो यह color है वो हट जाता है और जो यह outline है आप यहाँ पर design के लिए थोज़ाँ आउटलाइन का जो size है हेवी कर सकते हैं ताकि देखने में यह आपको अच्छा लगे और इसकी outline की जो color है पर देता हूँ मैं black मेलिंस में चले जाएंगे पहले अब अब मेलिंस में जाने के बाद यहाँ पर आप देखो select recipients करके जो option आ रही है यहाँ पर click करना है आपको और huge and existing list पर आपको click करना है click करने के बाद अब आप यहाँ पर locate करो excel file जो मैंने create किया था उस excel file को हम यहाँ पर locate करेंगे connect करने के बाद आप देखो में लिंक से अंदर बाकी जो hidden items थे वह बीजबल होना start हो चुके यहाँ पर तो अब आप देखो यहाँ पर कि insert merge field वाला जो यह option है इसका हमें यूज करना यहाँ पर तो name के बाद हम लोग यहाँ पर दो space देते हैं और insert merge field पर click करेंगे और यहाँ पर name है तो मेरे जो name वाला field है यहाँ पर call हो जाना चाहिए वाले को भी को भी यहाँ पर call कर दीजिए एक फिल्ड जो बच रहा है roll number तो हम क्या करते हैं यहाँ पर space देखें यहाँ पर इसी के नीचे में यहां roll number मैं इंट्री कर लेता हूं ठीक है और यहां पर रॉल लंबर को भी हम यहां पर कॉल कर लेते हैं तो चलिए नाम रॉल लंबर क्लास मोबाइल इतने जितने भी वहां पर मैंने कॉलम दिये थे वह सारे के सारे यहां पर मैंने कॉल कर दिये तो अब क्या होगा यह रिकॉर्ड अगर मुझे यहां चेक करन तो आप देखो जैसे मैं प्रिव्यू पर रिजर्ट्स पर क्लिक करता हूं तो पहला रिकॉर्ड जो मेरा नाम था पावन उस नाम से यहां पर डेटा आ गया जो भी था सिक्वेंस में फिल्ड डेटा पावन नाम था रॉल नमर 9 था क्लास 10 था और जो भी उनका मुवाल नमर था यह हो चुका है आप जैसे यहां पर नेक्स्ट करते हो ना प्ले बटन के पास में यहां पर तो यह रूआन मतलब उस एक्सल के दूसरा रिकॉर्ड जो था यह और पर प्रिंट हो गया अब फिर नेक्स्ट करते हो तो तीसरा चौथ है इसी तरह से जितने भी आपको option यह दिखा तो यहां पर क्लिक करना है और इडिट individual पर आप क्लिक कर दो तो यह individually क्या होगा सारे रिकॉर्ड को या फिर आप current रिकॉर्ड को भी प्रिंट करा सकते हैं या फिर आप बता सकते कि लिए पास रिकॉर्ड है तो उसमें तीन से लेके पास तक ही पर ठालग लग पास परिंड की दूसरा पर पेज में आते हैं तो रोहन का जिक्र होगा जो दूसरा का अगी था तो तुसरे में और टीसरा कार्ड लेटर कुछ भी आप जो है बल्क में जिनरेट कर सकते हैं अगर आपके पास एक्सल में डेटा उस तरह का है और एक जो और मेल मर्ज की खूबी है अगर मैं यहां पर जाओं आपको तो यह प्रिंट के लिए भी तो आप डाल नहीं सकते हो आप आप mail भी कर सकते हो सब्कूज आपने जितने भी ID कार्ड बनाए और इन सारे का एक कॉलम बनाते हैं अगर एक्सल में जो email का कॉलम होता जिसमें इन सारे लोगों का email ID भी आप mention करते तो उस email ID वाले फिल्ड को आप यहां पे select कर लेते ही यहां से और select करने के बाद अपना यहां पर email ID डाल देते हैं और जैसे okay करते ना तो यह ID card पौन वाला पौन वाले mail पे चला जाता उसको और so on वाला so on को उसके mail पे चला जाता मतलब individually सब को mail चला जाता उनका ID card यह वाला concept आप यूज करके आप greeting card send कर सकते हो अपने friend को या बड़े विशश जो है आप share कर सकते हो किसी के साथ तो यह एक बाद में bulk mail वाला भी facility आपको यहां से मिल जाता है जो कि individual सारे documents को आसानी से भेज सकता है ठीक है इसके अलावार जो है आपको यहां पर print का option मिल जाता print पर क्लिक करोगा सारे record को वह print करना start करतेगा एक बात और कर लेते कि अगर suppose मुझे यह जो है individual page में अलग-अलग नहीं चाहिए था एक ही page में print करना तो क्या करना होगा जैसे इस page में तो नीचे में जगा तो बचीड आया ना तो इस page में अगर मुझे print करना तो मुझे क्या करना होगा तो उसके लिए मैं चलिए आपको बताता हूं आपको यहां पर जाना होगा labels में लेबल्स पर जाने के बाद आपको जो options आएंगे वहां से जो आपको page की options चूज करने होते हैं ठीक है तो labels पर जाने के बाद आप आज इतर envelops पर नहीं सोरी ठीक है लेबल पर आपको यहां पर आना है और यहां पर जाना है निव ट्रॉक्मेंट आप जैसे क्लिक करते हो तो यहां पर देखो मेरे पास तो अल्रेडी है छूज किया हो था इसलिए आ गया मैं आपको फिर इस एक बार दिखाऊंगा यहूड़ एक अप्शन में आऊँगा तो यहां पर आप देख लो यह जो मैंने यहां पर लेबल वेंडर् अलग-अलग कोड्स हैं जिसमें अलग-अलग यह बॉक्स आपको पहले से बने हुए मिल जाते हैं अगर मैं इसमें से सबसे पहले वाला बॉक्स यूज करूं तो देखो क्या होता यह यहां पर कुर्ण आपको लेपल्स पर जाना है और मुझे वह चेंज करना था यह और मेरा रोटमेटिक है writers फिर नहीं ले रहा है तो यहां पे काम करते हैं यहां पे नियू डॉकमेंट किलिक करते हैं यहां थो हुआ रासा बड़ा बॉक्स चाहिए तो बड़ा ह Praise यह देखे यह बड़ा है box उससे तो इसमें क्या कर सकते हैं इंडिविज्वल रिकॉर्ड को प्रिंट करा सकते हैं तो चले यहां पर जो मेरे पास यह डेटा बनावाई सी को मैं यहां से कर लेता हूं कॉपी और यहां पर आ जाता हूं और यहां करता हूं पेस्ट करने के बाद आप देखो यह डेटा कुछ इस तरह से हो गया मेरा यहां पर तो मैं क्या करनागा इसको थोड़ा सब छोटा कर लेता हूं यहां के साइस के हिसाब से बॉक्स यहां पर जैसा आप बनाऊगे उसी तरह से यह होगा और यहां पर इंसर्ट के तुरू मैं एक बार से कुछ फिर से डिजाइन कर लेता हूं इसी बॉक्स में एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, इकारत, कम से कम पुंद्रा के आस पास मुझे लग रहे हैं कि बॉक्स हैं तो चली यहां पर फिल करते हैं इन सारे बॉक्स को और यह जो सेम रिजल्ट हैं यहां पर मेरा ऑटोमेटिक इसी पेज म वापस से और स्लेक्ट रसीपेंट पर जाके यहां पर हम लोग करेंगे यूज एन एक्जिस्टिंग लिस्ट और जो लिस्ट मैं यहां डेक्श्टप पर रखा था उससे यहां से कर लेंगे चूज यहां पर लिस्ट टू और स्लेक्ट करके यहां पर ओके कर देंगा जैसे और है तो अब यहां पे क्या करेंगे हम लोग एक बर यहां प्रिविव रिजर्ट में करता हूं कुछ आया नहीं आपको यहां पे तो अभि करना क्या होगा मैं यहाँ पैं एहां पर इहां पर यह आप देख सकते हो, अब क्या करूँगा, मैं यहाँ पर प्रिव्यू रिजर्ट्स पर क्लिक करूँगा, जैसे ही मैंने प्रिव्यू किया, तो आप देखो एक में पवन, दुसरे में रोहन, तीसरे में गोलु, चोथे में रिता कुमारी, सोहन कुमार, और बाकी जो है ब्लैंक रह गए क्योंकि आपको इसी वर्ड में देखो आपके सारे आईडी कार्ड यहां पर हैं आप इसे प्रिंट करके यूज कर सकते हो आप तो अच्छा से डिजैन कर लो तो यह कलर कोंपी आपका बन सकता है जिसमें आप अच्छे से इसमें यूज कर सकते हो तो उमीद में तो आप में इसे कमेंट करें बता सकते हैं आशा करूंगा कि मैं आपको महां हेल्प करूं तो चले ही मिलते हैं आप सब्सक्राइब वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यों